दोस्तों, स्वागत है आप सबका L K all in one channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ ओट्स के बारे में। हम सब जानते हैं ओट्स जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे लिए और मैं यही समझती हूँ कि हर घर में ओट्स का सेवन जो है वो किया जाता है, क्योंकि आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं सभी लोग, अपने वेट को लेकर, अपनी बॉडी को लेकर, अपनी हेल्थ को लेकर। तो सभी को लगता है कि ओट्स जो है बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। पर दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप ये वीडियो देखेंगे, जो लोग ओट्स नहीं खाते हैं, जिन घरों में एक या दो जने ही ओट्स का सेवन कर रहे हैं, बाकी नहीं कर रहे हैं, तो ये वीडियो देखने के बाद वो सभी ओट्स का सेवन करना शुरू कर देंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये। इनमें विटामिन्स, मिनरल्स जो हैं बहुत भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, इसीलिए ये जो ओट्स हैं बहुत ज़्यादा हमारे लिए बेनिफिट्स हैं, हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ओट्स का सेवन कब्ज़ से राहत दिलाता है और पाचन क्रिया को भी मजबूत बनाता है। दोस्तों, ओट्स जो होते हैं उसमें फाइबर बहुत ज़्यादा भरपूर मात्रा में होता है और फाइबर भरपूर मात्रा में होने की वजह से कब्ज़ से ये हमें राहत दिलाता है। और अगर हम ओट्स का सेवन करते रहते हैं, इससे हमारी पाचन क्रिया जो है वो भी बेहतर हो जाती है, मजबूत बन जाती है। तो अगर अपनी पाचन क्रिया को बेहतर करना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं, तो ओट्स का सेवन आप करना शुरू कर दीजिए। ओट्स खाने से बुरे कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम हो जाता है और दिल को भी ये स्वस्थ बनाए रखता है। तो दोस्तों, अगर आप अपने दिल को स्वस्थ बनाए रखना चाहते हैं, बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करना चाहते हैं, तो ओट्स का सेवन करना शुरू कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि इसमें एक फाइबर होता है जिसका नाम होता है बीटा ग्लूकेन, और ये करता क्या है, बुरा कोलेस्ट्रॉल जो है उसके लेवल को ये बहुत कम कर देता है। और बुरा कोलेस्ट्रॉल जब कम करता है तो आपके जो दिल की बीमारियों का खतरा है वो बहुत कम हो जाता है, दिल आपका स्वस्थ रहता है। क्योंकि दोस्तों इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इसमें विटामिन सी है जो कि आपका बचाव करता है हार्ट डिजीज़ से। तो ओट्स का सेवन सिर्फ बुरे कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम नहीं करता है, पर आपके दिल को भी स्वस्थ बनाए रखता है। दोस्तों, ओट्स का सेवन डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, जो डायबिटिक हैं, उनके लिए ओट्स का सेवन बहुत बढ़िया है, क्योंकि इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो बहुत कम होता है। तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होने के कारण ये आपका ब्लड शुगर लेवल जो है उसको रेगुलेट करता है, उसको कंट्रोल में रखता है। क्योंकि दोस्तों, जब आप ओट्स का सेवन करते हैं, ओट्स जब हमारे शरीर में जाते हैं, हमारी बॉडी में जाते हैं, तो ये एकदम से डाइजेस्ट नहीं होते हैं, ये बहुत धीरे-धीरे जो है डाइजेस्ट होता है, जिसकी वजह से एकदम से शुगर लेवल का बढ़ जाना जो है उसका खतरा बहुत कम हो जाता है ओट्स के सेवन में।
यही नहीं दोस्तों, ओट्स का सेवन जो है रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाता है। आपका इम्यून सिस्टम जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है अगर आप ओट्स का सेवन करते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें विटामिन्स हैं, इसमें मिनरल्स हैं, जैसे सिलीनियम है, जिंक है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं दोस्तों। उसके साथ साथ इसमें बीटा ग्लूकोन जो है वो भी होता है, जो कि आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देता है। आपके इम्यून सेल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं कि जैसे मौसम बदलता है, कई बारी मौसम बदलने के साथ साथ लोग बीमार हो जाते हैं, पर अगर वो ओट्स का सेवन कर रहे हैं वो बीमार नहीं होंगे, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। दोस्तों ओट्स का सेवन जो है वो ब्लड प्रेशर को भी नियंत्रित करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की समस्या है, अगर वो ओट्स का सेवन करते हैं तो ब्लड प्रेशर की समस्या से वो छुटकारा जो है वो पा सकते हैं, क्योंकि ओट्स का सेवन जो है वो दोस्तों सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर को कम करता है 7.5 पॉइंट से और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर को वो 5.5 से कम करता है। यही नहीं दोस्तों, ये ब्लड प्रेशर को तो कम करता ही है, पर ये हार्ट डिजीज़ेस के रिस्क को भी कम कर देता है। तो अगर आप चाहते हैं ब्लड प्रेशर से निजात पाना तो ओट्स का सेवन आप करना शुरू कर दीजिए। दोस्तों ओट्स का नियमित सेवन अगर आप करते हैं तो कैंसर से भी आपका बचाव होता है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं दोस्तों, जो कि खास तौर पे रेक्टल और कोलोन कैंसर से आपका बचाव करता है। इसमें बहुत ज़्यादा कंपाउंड्स होते हैं और वो कंपाउंड्स जो हैं वो कैंसर सेल्स को जो है वो बढ़ावा नहीं देते हैं, वो कैंसर सेल्स की ग्रोथ को इनहिबिट कर देती है, कैंसर सेल्स को ग्रो नहीं करने देते हैं, जिसकी वजह से आपका बचाव जो है वो होता रहता है कैंसर जैसी बीमारियों से। ओट्स का नियमित सेवन वज़न कम करने में आपकी मदद करता है। अगर आप ओट्स का नियमित सेवन करते हैं तो दोस्तों आपका वज़न कम करने में आपकी बहुत ज़्यादा ये सहायता करता है, क्योंकि दोस्तों जब आप ओट्स का सेवन करते हैं आपको पेट जो है आपका भरा भरा लगता है, आपको लगता है कि आपको ज़्यादा समय तक भूख नहीं लगी, क्योंकि ओट्स जो है वो धीरे धीरे जो है वो डाइजेस्ट होता है। तो आपको आपका पेट जो है हर टाइम ओट्स खाने के बाद ऐसे लगता है कि आपका पेट भरा भरा है, तो ज़्यादा भूख आपको नहीं लगती है। इसमें फाइबर भी बहुत ज़्यादा भरपूर मात्रा में होते हैं, तो जिसकी वजह से आपका वज़न जो है वो कम होना शुरू हो जाता है। दोस्तों ओट्स का सेवन जो है वो अच्छी नींद आने में भी मदद करता है। तो देखिए दोस्तों, ओट्स जो है वो सिर्फ हमारे बचाव नहीं करता है हमारा बीमारियों से, हमें अच्छी नींद लाने में भी वो सहायता करता है, क्योंकि दोस्तों ओट्स में अमीनो एसिड्स और कुछ न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि प्रोड्यूस करते हैं मेलाटोनिन, और ये जो मेलाटोनिन नामक ये तत्व जो है, केमिकल जो है, ये हमारी सहायता करता है नींद आने में। अगर आप इसको मिक्स करेंगे दूध के साथ या शहद के साथ, और ख़ास तौर पे जब आप रात को सोने लगते हैं तो बहुत बढ़िया है ये आपके लिए, क्योंकि इससे एक तो आपको नींद बहुत अच्छी आएगी, आपकी टेंशन जो है वो बहुत कम हो जाएगी, स्ट्रेस जो है बहुत कम हो जाती है।
तो ये ओट्स में दोस्तों ये जो कार्ब्स होती हैं ओट्स में, ये रिलीज़ करती हैं सेरोटोनिन। सेरोटोनिन जो है आपको बहुत अच्छा महसूस होता है, यू फील गुड, और स्ट्रेस जो है आपकी बिल्कुल कम हो जाती है। दोस्तों ओट्स का सेवन जो है सुबह करने से ब्लड शुगर के स्तर को बिना बहुत बढ़ाए धीरे धीरे शरीर को ऊर्जा देता है। होता क्या है कि कई बार जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं, अगर वो किसी चीज़ का सेवन करते हैं तो उनका ब्लड शुगर लेवल जो है वो एकदम से बढ़ जाता है। पर मैंने आपको बताया डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी ये बहुत अच्छा है, क्योंकि ये बहुत जल्दी जाके शरीर में घुलता नहीं है, ब्लड शुगर लेवल को बहुत ज़्यादा ये नहीं बढ़ा देता है। तो अगर आप ओट्स का सेवन करते हैं, धीरे धीरे आपको एनर्जी जो है वो दिन भर ये देता रहता है। तो ओट्स का सेवन बहुत ही बढ़िया है आपके लिए, क्योंकि ब्लड शुगर का स्तर जो है वो बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ता है अगर आपने इसका सेवन किया है दोस्तों। तो दोस्तों ओट्स का सेवन जो है आपके शरीर को भरपूर मात्रा में प्रोटीन देता है। तो अगर आप ओट्स का सेवन कर रहे हैं तो आपके जो शरीर है आपको प्रोटीन जो है भरपूर मात्रा में मिल रहा है। हमें सब जानते हैं कि प्रोटीन जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है हमारी बॉडी के लिए। इसे हम बिल्डिंग ब्लॉक्स भी कह देते हैं और बहुत ज़्यादा फंक्शंस हैं इसके। ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है, नए सेल्स के लिए, मसल्स, टिश्यूज़, इन सब के लिए हमें कह सकते हो कि हमारी बॉडी की ओवरऑल हेल्थ के लिए जो है ओट्स बहुत, प्रोटीन्स जो हैं बहुत ज़रूरी हैं और ये जो प्रोटीन्स हैं ये ओट्स में भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों ओट्स का नियमित सेवन एक्जिमा आदि दिक्कतों से राहत दिलाता है और इसका सेवन जो है वो त्वचा को भी स्वस्थ बनाए रखता है। इसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं, जैसे जिंक है, मैग्नीशियम है, मैंगनीज़ है। इससे आपकी त्वचा जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्दी रहती है, स्किन आपकी हेल्दी रहती है, स्किन रैशेज़ जैसी दिक्कतों से आपको जो है छुटकारा मिल जाता है, ब्लड सर्कुलेशन बहुत बढ़िया हो जाती है इससे। तो अगर आप अपनी स्किन की भी देखभाल करना चाहते हैं तो ओट्स का सेवन करना शुरू कर दीजिए। मैं आशा करती हूँ आपको इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी। प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। L K all in one channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। अच्छी और बेहतर जानकारी के लिए देखते रहिए L K all in one channel. Thank you दोस्तों।